मैंने निंदर से बाते की हैं मैं आपको ये कविता सुना रहा हूं और इसके लेखक हैं प्रकाश मनों इसके बात का किस्था कविता के बाद मैंने निंदर को देखा है मैंने निंदर से बाते की हैं मैंने उसे देखा है कभी लाहौर कभी अंबाला की गलियों में अकेले घुमते हुए उदास मैंने उसे देखा है चाए घर के कोने की बिंच पर अकेले चाए और आंसू पीते हुए बुदबदाते खुद से मैंने देखा है उसे दोस्तों के बीच कभी वाचाल कभी एकदम चुप़ी के खोल में दुब के कहीं कुछ तलाशते हुए जो एक आएक फिसल गया है जिन्दगी से मैंने उसके चेहरे पर अचानक घिराए दुख और उदासियों के काले बादल देखे है जो कहीं बरसना चाहते थे तो शब्दों की दुनिया में चले आए मैंने निंदर को देखा है तक्सीम की तकलीव भरी यादों को गहराते हुए मंटों के टोबा टेक सिंग में फिर फिर तलाशते हुए इतिहास का वो दर्द भरा नाटक जिसने पूरे देख को कपां दिया मैंने देखा है उसे चुपके से आंसु पोश्ते मैंने उसकी उदासियों से बातें की हैं उसने रोते रोते अपने बच्पन की दोस्त आरिफ और हिसाब सिखाने वाले मास्टर यूसुफ मिया के बारे में बताया तो मैं अपने आसुओं को रोट नहीं पाया मैं समझ गया वे कौन सी अफाट बेचैनिया थी जो उसे कविता की ओर खीज रही थी और कई कई दिनों तक वो सहज नहीं हो पाता था बहुत कुछ था जो कि उसे करना था क्योंकि दुनियादारी के तकाजे थे मगर सब कुछ से पहले और बाद में भी उसका खुद से मिलना जरूरी था क्योंकि जब जब वो खुद से मिलता था धदा कर जनमती थी एक नई कविता जिसकी आज को सहार पाना मुश्किल था अपना खुद का आकाश लिए उसकी अपनी बिलकुल अपनी कविता जो कविता भी थी और नाटक भी क्योंकि उसमें जिन्दगी तूट कर आती थी और खूँद थपेड़े देती थी शायद इसी लिए कविता लगातार लंबी कविता होती गई और लंबी कविता जिन्दगी का महा आख्या कविता निंदर के लिए क्या थी कहना मुश्किल था मगर मैंने निंदर की कविता के लिए बेचैनियों से भर कर रात रात भर शब्दों का पीछा करता देखा है मैंने देखा है निंदर की कविताओं का फैलता हुआ आयतन जिसमें से कभी कहे कबीर सुनो भई साधो जैसा नाटक निकल पड़ता है तो कभी लंबी कविताओं का पूरा एक शास्त्र विधान कभी आत्म कथा संस्मरन और आलोचना की डगर पर बहुत कुछ जो औरों के लिए अजाना था मगर सब कुछ के बावजूद कविता है कि कभी खत नहीं होती कि वो हर सांस हर बड़ बड़ाहट हर बुदबुदाट में है उसकी हाँ मैंने देखी है उसकी खत बड़ाहट और भीतर का वो कभार भरा अंधेरा कारखाना भी जहां हर वक्त चलती है खटपट खटपट जैसे हमारी स्रश्टी का कोई आदी पुरुष अपनी सर्वुत्तम रचना में जोटा हो और फिर शब्दों के उसकबार में से एक आएक निकल कर आती है एक दमक्ती हुई पुर्जोर कविता जिसमें समय की आधियों की गूजे और आर्थनाध है बेसबर चुनौतियां भी अन्याय के खिलाफ खौलता हुआ गुस्सा और किसी कमजोर के कंदे पर रखा हुआ आश्वस्ती भरा हाथ मन और इरादों की गर्माहट से भरा वो हाथ जो कुछ नहीं कहता पर भीतर के चुप्पियां कह देता है कि हाँ मेरे दोस्त मेरे प्यारे भाई मेरी हर कविता तो तुम्हारे लिए ही है मेरे हर शब्द की पुकार तुम्हारे सिर्फ तुम्हारे लिए लड़ाई का जैगोश है और अगले पल फिर वो चुपचाप अंबाला की उदा सड़कों पर टहल ने निकल पड़ता है जहां उसने हवा से बाते करते हुए कसमे खाई थी कविता के साथ पूरी उम्र गुजारने की उसकी मुईथी जबान से प्यार बरसता था पर ये प्यार उसमें सब को बाटा शब्दों की दुनिया के किसी नौसिखिये से लेकर उन सब को भी जो कबीर की तरह लिये लुखाटी हाथ निकले थे जिनोंने अपना सब कुछ जलाया था एक खुबसूरत दुनिया की नीव बननी के लिए सब के लिए बरसता था उसकी मीठी जबान का प्यार पर सबसे ज़्यादा कविता के लिए जिससे उसे इश्क था बेपना और जिसके साथ उसने ताउम्र जिन्दगी गुजारने का फैसला किया था मैं जब जब उसे पढ़ता था मैं जब जब उससे मिलता था मैं जब जब उससे बाते करता था फोन पर सुनाई देती थी जब भी उसकी शहद घुली दोस्ताना आवाज मैं उसका हाथ पकड़े लाहौर और अम्बाला की उदा सड़कों पर भटक में निकल पड़ता था जहां उसके कच्चे किशोर कदमों की शिनाखत के साथ ही मुझे मिल जाता था करवटें लेता एक सपना और एक जुनून भी जो उम्र भर उसके साथ रहा शब्द ही इन बेचैनियों की शकल में कल रात जब लिखने बैठा उस पर चंद सत्रें कुछ आड़ी तिरची सी मेरे कदम फिर अम्बाला की सड़कों पर निकल गए वहाँ एक कॉलिज के सामने चाएगर में वो बैठा था हाथ में एक किताब लिए किताब खुली थी पर आखें उसकी चाएगर की दिवारों के पार किसी अंत ही नाकाश को टटोल रही थी मुझे देखकर वो उठा मिलाया हाथ और जब चलने लगा तो उसने मेरी आँखों में देखा बड़े बिश्वास से अभी तो बहुत कुछ लिखना है मेरे दोस्त अभी बहुत कुछ अधूरा है जिसे पूरा करना ही चाहता हूँ जाने से पहले उसने कहा हाँ होगा वो जरूर होगा पूरा निंदर मैंने उसके कंदे पर रखा हाथ यकीन से उसने अपने हाथों मेरा हाथ लिया और हम विदा हुए रात सोने से पहले मैं फिर से सोच रहा था निंदर से अपनी ताजा मुलाकात के बारे में कि तभी भाई नरिंदर मोहन का फोन मनु जी कैसे है शब्दों में जैसे जर रही हो मिठास अच्छा हूँ अभी अभी निंदर से मिलकर लोटा हूँ कहा मैंने तो हसे खूब हसे नरिंदर मोहन इतनी जोर की हसी की उसका प्रकंप मेरे मोबाईल को भी थर्थरा रहा था हसते रहे थे हसता रहा मैं भी देड़ तक हसी का एक समुद्र था वो जिसमें खो गए थे वे मैं भी खो गई दिशायं तलक बच रहा था बस निंदर उसी तरह लाहोर दिल्ली और अंबाले की सड़कों पर घोमता हुआ उदास उसे पूरी करनी थी अभी कई अधूरी पड़ी कविताएं और मंटो के टोबा टेक सिंग पर कोई ऐसा दर्द भरा अख्यान जिसे चाहकर भी अब तक वो लिख नहीं पाया था लेकिन जाने से पहले उसे जरूर पूरा कर जाना जाता था ये कविता प्रकाश मनू ने लिखी है बहुत बड़े साहितकार हैं लेखक हैं और अगर आपने इसको पूरा सुना होगा तो समझ गए होंगे उन्होंने अपने दोस्त नरिंद्र मोहन के लिखी जो नरिंद्र मोहन पीडा है, तकलीफ है, दोस्त का बिचो है और उसकी चटपटाहत है जो वो लाहर छोड़कर आया है अंबाला में रहता है और दिल्ली में बटकता है किस तरह उन्होंने इसको समयटा है तो बहुत खुबसूरत कविता थी तो मैंने सोचा क्यों ना मैं इसको पढ़ दूँ और आप तक ले आऊँ उमीद है मेरा पढ़ना आपको अच्छा लगा होगा क्योंकि कविता तो बहुत ही खुबसूरत है और इससे खुबसूरत श्रधानजली कोई एक दोस्त अपने दूसरे दोस्त को दे नहीं सकता इससे बहतर नहीं लिख सकता आज के लिए बस इतना है